हर को नाम जप कर्म ते जो धर्म खड़ा है वो ही निर्मन है वो ही स्रेष्ट धर्म है भाव जप ही स्रेष्ट धर्म है जप ही निर्मन कर्म है दान ते बड़ा करदा है जप नहीं करदा इस दान देचों अभमान पैदा होवेगा हंकारदी बदबो आवेगी निरंकारदी सुगंदी ने सेवा ते बड़ी करदा है जप नहीं करदा इदी सेवा देच भी कठोरता होवेगी दायाने पाठ ते बड़ा करदा है पर मन नो नहीं जोड़दा अग्यान तो बणी रहेगी बणी रहेगी जैसे भोजन दी था ली सारा दिन मेरे हाथे चोबे मेरी बुकते नहीं मिटेगी बुकते मिटेगी कान नल सारा दिन जबान नल मैं बाणी पड़ रहा है इसे विच मेरा मन नहीं जुड़े है तो खेमा करनी कुछ भी नहीं हुएगा कुछ भी नहीं हुएगा इस वास्ते ये बुनियादी नुकता में थोड़े सामने रखा फिर बाद दिछ होर विचारा जब किमे करिए अगर कोई विधी विधान पुछे तो दो नुकते पहले में ये भी थोड़े सामने रख दें पहला नुकता ते कोई विधी विधान नहीं है फिर मैं अर्ज करां जो थोड़े सामने विचार रखांगा तस्दीख गुर्वानी करेगे पंकती थोड़े सुनावा ता जब भारम करम बिद निखेद राम नाम लेही बिद निखेद कोई बिदी निखेद कोई टांग नहीं है कोई तरीका नहीं है ये भगत कबीर जी दी पंकती कभीर के निए मेरे कुल टांग नाँ पुछो कि आई ही नहीं है तुस्य ही औख को के कभीर जैसा चंघ भागत सद्थगुर्ण ने अपने सीनेज था दिती पगता दिचों पहले रख्या है खुछ संडीज नहीं मेरे कोल कोई बिदी ना पुछब दरसल नुकता में थोड़े सामने रखा चछतीस प्रकार दे भोजन दा परोसेव या थाल किसे दे अग्वों रख देए ते अगला ए आखे टांग दा सो खान दा के में खाईए तो एक गल सपष्ट हो गई इन्हों बुख नहीं लगे कदी बुखा दांग पुछता है कदी बुखा ताउर तरीका पुछता है ठंडा पाणी दा किलास कोल ड्रिंग शर्बत किसे दे अग्वों रख देए ते अगला आखे पीन दा जरा दांग भी दासता तो गल साफ हो गई बुखा नहीं लगे जो ठंड पुछता है कबीर के अजर नाम भी बुखा नहीं पहड़ा है अजर प्रमात्मां भी प्यास नहीं पहड़ा है कबीर एक रहा नहीं वरना प्यासा कदी ढांग पुछदाय पाणी दा गिलास सामने पे आवे किमे पी कदी बुखा ढांग पुछदाय में किमे खामा ये ढांग पुछन वाले इन अच प्यास नहीं है बुखे नहीं है और ठांग दसन वाले क्यमा करने उननों कुछ भी ठांग दा पता नहीं है कबीर तो भी अपने अपने उस्याना कही जान देना ता जब भारम करम बिदने खेर राम नाम लेही गुर्पर साध जन कबीर राम करसने और मैं फिर अर्ज करां फिर भी एक ठांग है तुसी आखोगे आपे मैं खंडन करदा पें कबीर दी बोला नो लेके और होण मंडन करदा है यह भी गुरुगरन साथ दी बानी नो लेके क्या नल सुनना कोई ठांग नहीं है अगर कोई सामने परोसेव या धाल पे है ठांग पुछदा है खान दा इननो बुख नहीं है ठांग पुछदा है पेन दा इननो प्यास नहीं है कोई ठांग नहीं है प्यास होने ही चाहिए दिये कोई ठांग नहीं है बुख होने ही चाहिए दिये नाम जपन दा जो ढंग पुछला है अजे नाम जपन दी तडप नहीं है अजे खिच नहीं है अजे प्यास नहीं है अजे बुख नहीं पैदा लगी साचे नाम की लागे बुख अजे कोई नहीं है अजे नहीं है ताई जगा जगा ते ठांग पे आपोच दर मैं फिर अर्श कराऊं फिर भी एक ठांग है कि बोजन दी बुर्की मूँ च पानी पेंदी अखाच नहीं पानी पेंदी कन्ना दे च नहीं फिर भी एक ठांग है आमें पोजन्दी बुर की चुक के मैं कान्ने चापावां इदे राही मेरे मैदे चे परवेश नहीं करेगी इदे नल मेरी बुख नहीं मिटेगी मैं अक्खाँ चापा लवा ओधे चे नमक मर्श होएगा खान दे तो पानी आ जाएगा खान ते खराब होन की मैं नकदेच पावाते निच्छान गिया ए दुआर नहीं है फिर भी एक ढंग है कि बोजन दी बुर्की मुझ पाने पे मुदे राही अंदर जाएगा कोई ढंग नहीं है प्रभूदे नाम जपन दा फिर भी एक ढंग है की ढंग है धन गुरु नानिक देव जी महराज सुही रागनिश दस्देने रसना नाम जपो तब मत्ये इनविद अमर जपो जबान नल जपने और की है कोई अखानल थोड़ी जपने नकनल थोड़ी जपने कन्ना नल थोड़ी जपने ते सारे इंद्रे देते ने, प्रभू ने, जपना ते जबान नाल है, रसना नाम जपो तब मत्ये, इन बिद अमरत पाओ, इस बिदी नाल अमरत दी प्रापती हो जाएगा, हुण में अर्ज करा है, जबान नाल जपना इंज है, जिमें हाथा नाल रोटी पकाना, पर रोटी पकाना रोटी खाना नहीं है, पकान नाल बुख नहीं मिटेगी, एदूजा नुकता में थड़ी सामने रख रहे हैं, रोटी कमान नाल भी बुख नहीं मिटेगी, सारा दिन रसोई देच रहे हैं, ते भोजन बनान दा रहे हैं, बुख नहीं मिटेगी, नहीं मिटेगी, सारा दिन बाणी पड़दा रहे हैं, पोजन बनाना है, वह गुरू वह गुरू जवान जपदी रहे हैं, पोजन बनदा है, उने नुख खाना वी ते न, जे को खावे, जे को पुनचे, तिसका होय उदारो, उनुख खान दा डंग की है, जिवे पोजन दी बुर्की दा ड दंग है मूँच पानी पाएगे, तेवे नाम जपन दा डंग है, जबान ने थे भजन करना है, बनाना है, जपनू रख देना है, कन्ना दे राही ओ शब्द ने अंदर प्रवेश करना है, अखा दे राही नहीं, मूँ दे राही भी नहीं, नक दे राही भी नहीं, ऐ डंग है गाविये, सुनिये मन रखिये बाब कहें दिना रोटी कमाना ओख है पकाना ओख है, खाना ते बड़ा सोख है सारे कार सक देना, अराम ना कमाना ओख है पकाना ओख है दूजी में अर्ज करां भजन ए आत्मा दी खुराक है मंदी खुराके भी पोजन है अध्यात्मक पोजन है एक कमाना ओख है पकाना ओख है खाना बड़ा ओख है जेखो खावे स्वासे सद्गुर केंदेना कोई खावे ते सही खांदे नहीं कोई बुखे दे बुखे रह जाने वह गुरू, वह गुरू में घंटा जपे है मेरे मन ने एक मिंट भी नहीं सुनया बुखे दा बुखा रह जा मांगा कुछ भी नहीं है पकान नालते बुख नहीं मिटती सोरह दिन राम राम रटदा रहे है यकीन जानों सोग संताप दिछ रहेगा कोई अनंद नहीं, कोई खेड़ा नहीं इन्हें भोजन बनाया है ठक जाएगा राम राम जपदियां ठक जाएगा वह गुरू वह गुरू कर दियां ठक जाएगा और ठके वे मैं देखना, टुटे वे मैं देखना ठाक गए रहे पिते ठके मां ले जाना चाहिदा सी ले सकदा सी जे भोजन चक लेंदा ते ताजगी आ जाना सी बुख मिट जाना सी ठके मां ले जाना सी पकान दा भी ठके मां ले जाना सी जे किदरे ए छक लेंदा शबद दा छक ना कीए जे को खावे जे को पुंचे जबान ने भोजन बना है वाहे गुरु वाहे गुरु ए भोजन ते बन गया एदा छक नहीं होख है मन सुने ते मन ताई सुनेगा जे मन चुप करे जोड़ा पहले ही बोलदा पहते सुनेगा की उची उची बोलन वाला किसे दी गल सुनने ही सगदा किसे दी गल सुनन वास्ते चुप करना पहना है आम तुसी सारे सेने बिटे किसे नो सुनना है तो चुप करना पहेगा मन ने सुनना है तो मननों खामोश होना पेगा मननों चुप रखना पेगा मननों चुप रखना ही मन दीका गरता है मननों खामोश रखना ही मन ला पवित्तर होना है मन चुप नहीं करता पुक्की नहीं करता बड़े लंबे समें तो ए गल पकड़ दे चाही सी कि चुप रहें नाली प्रमातमादी प्राप्ति है मन चुप करे कुछ एक ने इस गल नो समझे है न ते कुछ एक ने तरीका ए अपनाया चलो पहले जबान नल नहीं बोल दे चुप कर जाने है शायद फिर मन भी चुप कर जा अगर मोन धारन करके प्रमातमा मिलदा न बोलन नाल तो फिर प्रमातमा जबान देनदा ही नाय ते बोलन वास्ते देती है जो कुछ देता है वरतन वास्ते देता है और वरतों ना करो यकीन जानों कमजोरी आ जाए ड़े अक हां ते कोई पट्टी बन लवे तिन चार साल खोले ना अंदा हो जाएगा अगर चार साल बाद उसने पट्टी एक पासे कीती अंदा होएगा क्योंकि अखादी वरतों ने कीती इस्तिमाल ने कीती इतिहुं सैंटिस्ट भी ऐसा केंड लग पेन कोई बोले ना दो चार साल यकीन जानो बोलन दी शक्ती गवाच देगा मैं दो चार मोनी अपने सिख जगते देखें जिनाना लकब जुड़े होया है मोनी जी एक दो उते गुजर गए एक दो है गए बारा साल बाद मोन खोले आवाज बिलकुल मादीन होगी बारीक होगी बड़ा जोर दा बोल देन तनके दे पल्ले पेंदे और थोड़े जिया बोलन लगे अवे लड़कडा जादे जबान बोलन दी शक्टी गवाबेट बोले हाई नए जिड़ा मनों कपने दिमाग तो कामना लवे सोच शक्ती तो कामना लवे यकिन जानो मूड़ दा मूड़ रह जाएगा जिमें लोहा वर्तन देच बनेया रवे ते लंबे समय तक रेंदाए उन जो पे आ रहे ते जंगाल खा जाएगा यह भी मैं अरज करते हैं सरीर दे जिस ग्यान इंदरे तो कम नालाव कमजोर हो जाएगा जिड़े मनुख थोड़ा बहुत पैदल नहीं चल दे यकिन जानो चलन दी शक्ती गवावेड़ दे जिड़े लोग थोड़ा बहुत हथा नाल कम नहीं कर दे उना दे हाथ भी कमजोर हो जाएगा यह ते कुदरत ने नियम बढ़ाया है परमात्माने नियम बढ़ाया है तो कहिया ने ऐसा समझे है चलो जबान नाल भी नहीं बोलते शायद मन चुप कर जाए गुरु नानिक समझान दे नहीं चुप चुप ना हो वई जबान दे चुप कर नाल मन चुप नहीं करेगा नहीं करेगा उदा जबान नाल कोई मतलब ही नहीं है चुप चुप ना हो वई जे लाहे रहे आले बतार तो एक ले बतार कई सालां तक चुप कर ता भी मन चुप नहीं करेगा बोलता रहेगा मन दा सुबाव है बोलना इज़ा बोलना के में बंद करिये दा बोलन वाले नो वक्ता कहने नहीं चरन गहों बकों सुब रसना दीजे प्रान अकोर वक्ते तो पंजाबी रूप बने यां बक्ता पावें आज ते इदे आर्थ कुछ होर बन गे नहीं चरन गहों बकों सुब रसना बकों दे थे आर्थ ने बोलना बोलना इस जबान नल में सुब बकदां एंजी कहलो बकों सुब रसना शबद है गुरु अरजन देव जीता इदे अर्थ ए नहीं जो असी कर दें शबदां दे अर्थ दुनिया जो कुछ हो रो गएने पर शबद दे अपने अर्थ ने बोलना बोलन नो वक्ताव केंदे ने बोलन वाले नो वक्ता केंदे ने चरन गहों मैं उदे चरन पकड़ दा बकों सुब रसना जबान नल सुब बोलना बकों दे अर्थ बोलना जबान वक्ता बने मन वक्ता ना बने मन सरोता बने बस इनी गल जबान नू बड़ी असानी नाल वक्ता बना ले देया बहुत असानी नाल इबोजन बड़ी असानी नाल कमा ले देया बना ले देया वाहे गुरू वाहे गुरू वक्ता बन गई मन स्रोता नहीं बन दा ते मन नहीं खाने चुप करे ते शबद अंदर प्रवेश करे ते चुप नहीं करना मैं एक शेर दे कि सज्जन ने अरदास कराई किदरे दो चार मेने अच उसने पाट की थे उन्हें ने पंच हजार सुकमन नहीं सावदे अरदास कराई पहुग पुआया मेरे को लो किसे ने पुछ है बड़ा महान मनुक है पंच हजार पाट सुकमन नहीं सावदे कर चुक है मैं करे चेरे दे चाब ते एक पंगती दी भी कोई ने एक पंगती दी भी कोई ने की ओए यह पंच हजार की ते यह प्रोटी बणांदा ते रहे है, रोटी याँँदे डेर लाये निसमे ख़ड़े, कोई निसमे Körper a अरस करना बार दि दुनियां दिच्छ, झानां आफ्छ, खाना समख। धरम दी दुनिया देट भोजन खाना ही बढ़ा होका है जे को खावे एस वासे सद्गुर कहने है कोई खावे कोई चके सिर्फ चके ना हजम भी करें क्योंकि है वी गजावे जिस दिन अंदर शबद प्रवेश कर गया ना मन दी दुनिया बदल जाएगे घवराहट भी होएगे कुछ भैवी जागेगा एक ही होगे एन ना परकाश एक कोई दफा शबद चोट करें एक कोई दफा सुने मन एक दफा जे एक गुर की सिख सुनें एक दफा इधा मतले में सव दफा वाहे गुरू वाहे गुरू आखे है मन एक दफ़ा भी पूरी कागरता नल नहीं सुनदा क्योंकि एक दफ़ा सुनदा है हजार दफ़ा इस सवास्ते बोलना है वाहे गुरू, वाहे गुरू कि दिरे मन एक दफ़ा सुन लो है जे एक गुर की सुन पाँच हजार सुकमन्नी साबदे पाठ कर लें देयां मन ते नहीं सुनता सुनन लगेयां मन पहले चुप करें और इस सारी त्यारी अमरत विले उठके जप दी यह है यह भी मैं आज कर दें इस सतसं करना एक अधा की इतन सुनना ते करना इस सब जप दी त्यारी है कई सजन के सारी जिन्गी त्यारी थी अपना समागवा बैठ दे पाई गुर्दा सुना बारे केंदने पूछत है पथक ते मारग ना धरे पग प्रीतम के देश कैसे बातन से जाई है एहुन गल्ना नल के में पहुंचे के में पहुंचे तुसी आखोगे एक दफ़ा दे सुनन नल खेड बन जान दी हाँ एक दफ़ा दे सुन सारी दुनिया बदल जान दी लखा दफ़ा बोलर नाल मन दी दुनिया नहीं पहुंचे कर देन पहुंचे मन दुनिया अझा बोलर नाल कि अभर बन दीं तुसी आखोगे झाल